हेलो फ्रेंड्स, बागी की बेटी की कहानी गुरमुख सिंह मुसाफिर ने लिखी है। इसमें उन्होंने व्यक्तिगत अनुभव के आधार पर भारत के स्वतंत्रता सेनानियों द्वारा किए गए बलिदानों और उनके सामने आने वाली कठिनाइयों का एक चित्र चित्रित किया है। कहानी में हम देखते हैं कि किशन सिंह एक देशभक्त थे जिन्होंने भारत की स्वतंत्रता के लिए ब्रिटिश शासन के खिलाफ लड़ाई लड़ी थी। पुलिस को गिरफ्तार करने के लिए आते ही उसने तैयारी शुरू कर दी, लेकिन उसकी छोटी बेटी लाज को तेज बुखार था। किशन सिंह अपनी बीमारी के कारण गिरफ्तारी करने के लिए कुछ अनिच्छुक थे। उस समय उनकी बहन वीरानवाली में थी और उन्हें वीरानवाली से पता चला कि उनकी पत्नी शरण कौर स्वतंत्रता आंदोलन में भाग लेने वाली महिलाओं की एक सभा में शामिल होने गई थी। यह सुनकर किशन सिंह को गिरफ्तार करने आए पुलिस निरीक्षक के कान चुभ गए। किशन सिंह ने देखा कि लाज का बुखार 102 था। वीरानवाली हालांकि रोने लगी, लेकिन किशन सिंह ने उसे रोका तो उसने अपने आंसू रोक लिए। किशन सिंह ने लाज से कहा कि अगर वह बीमार नहीं होती तो अब तक चली जाती। लाज ने अपने पिता को आश्वस्त किया कि वह उसकी गिरफ्तारी से डरती नहीं है और उसके सहमत होने पर वह जेल जाएगी। उसने अपने पिता की तैयारी और वीरानवाली की बेचैनी से अनुमान लगाया कि वह जेल जा रहा है। उसने अपने पिता से कहा कि चिंता न करें। इस दौरान एक युवक पुलिस के चंगुल से भाग निकला और किशन सिंह को महिला पार्टी की सूचना दी। उसी समय किशन सिंह के चेहरे पर बहुत गंभीरता आ गई। उसने वीरानवाली को लौट सौंप दिया और पुलिस के साथ सवार होकर जेल चला गया। किशन सिंह की पत्नी सरन खान राष्ट्रीय ध्वज वाली बालिका पहने आगे चल रही थीं और कई अन्य महिलाएं भी उनका पीछा कर रही थीं। पूरा बाजार भारत माता के नारों से गूंज रहा था। एक पुलिसकर्मी ने झंडा छीनने का असफल प्रयास किया, लेकिन घाट में कृपाण से पुलिसकर्मी के हाथ में छुरा घोंप दिया गया। पुलिस घबरा गई और लाठीचार्ज शुरू कर दिया। भारी भीड़ गांव में घूम गई और पुलिस ने महिलाओं को गिरफ्तार कर जेल ले आई। यहाँ पुलिस उनसे झंडा छीनने की कोशिश कर रही थी, लेकिन वे कह रहे थे कि वे झंडा जेल की सीट पर लगा देंगे। इस समय किशन सिंह भी वहां पहुंच गए। उनके हस्तक्षेप पर महिलाएं इस शर्त पर झंडा पुलिस को सौंपने के लिए तैयार हो गईं कि वे उन्हें सम्मानपूर्वक कांग्रेस कार्यालय पहुंचाएंगे।
दूसरी ओर, लाज ठीक हो गया और वीरानवाली उसे अपने साथ घर ले गया। उनके पति हुशनाक सिंह ने सेना में सेवा की और एक स्वार्थी व्यक्ति थे। उसे छुट्टी से घर जाते समय पता चला कि उसके देवर और भाभी को गिरफ्तार कर लिया गया है। जब वे घर पहुंचे तो वीरानवाली खुश था, लेकिन हुशनाक सिंह को अपने घर में लाज की उपस्थिति पसंद नहीं आई। उन्होंने वीरानवाली से कहा, सुख तुम्हें शोभा नहीं देता, अब प्रगति के दिन थे, पर तुम मुझे कुछ भी नहीं बनने दोगे। उन्होंने वीरानवाली से कहा, सरकार को विद्रोहियों के साथ किसी सैनिक की बातचीत पसंद नहीं है। सबसे पहले, सरकार को यह नहीं पता होना चाहिए कि कोई विद्रोही हमसे संबंधित है। अगर पता भी चल जाए तो हम कह सकते हैं कि ये हमारे काबू से बाहर हैं, लेकिन आपने जानबूझकर ये लज्जा अपनी गर्दन पर क्यों डाली? तुम नहीं जानते बागी की बेटी को घर में रखना क्या गुनाह है। यह सुनकर वीरनवाली कांपने लगी। उसने उन सभी परिस्थितियों का वर्णन किया जिसमें वह लाज को अपने घर लाया था, लेकिन सूबेदार मेजर बनने की आशा रखने वाले हुशनाक सिंह को कुछ भी प्रभावित नहीं हुआ। वयोवृद्ध पति रात भर रोता रहा और पति की जिद ने उसे शक के दायरे में ला दिया। सज्जनों, मित्रों और बड़ों के तर्कों से हुशनाक सिंह प्रभावित नहीं हुए कि उनके देवर और भाभी की जिम्मेदारी किसी भी तरह से उन पर नहीं आती है। छुट्टी के अंत में हुशनिक सिंह ने दरवाजे पर लॉज छोड़ दिया, घर को बंद कर दिया और वीरनव को अपने साथ टैंगो में ले गया। कुछ समय बाद किशन सिंह किसी तरह वीरान सेंट्रल जेल, मुल्तान में मिले। कृष्ण सिंह ने उससे शर्म के बारे में पूछा, लेकिन उसने कहा कि उसने जमा छोड़ दिया है। डॉट। एक घंटे तक चली मुलाकात में दोनों एक ही काम कर पाए और फिर गीली आंखों से अलग हो गए। इस भरोसे को धोखा देने का सदमा वीरानवाली सहन नहीं कर सका। वह कुछ समय बाद मर गई। किशन सिंह को आखिरकार पता चला कि लाज लाहौर ट्यूबरक्लोसिस अस्पताल में है। कारावास की सजा पूरी होने के बाद शरण कौर लाहौर अस्पताल पहुंची। उस समय अस्पताल बंद था। शरण कौर को नहीं पता था वार्ड आदि का नंबर। उसने लॉज का नाम बताया तो वेट्रेस ने कहा कि अस्पताल में उस नाम की कोई लड़की नहीं है। यह पूछे जाने पर कि क्या उन्होंने अपनी बेटी को खुद अस्पताल में भर्ती कराया है, शरण कौर ने जवाब दिया कि वह जेल में है।
जेल का नाम सुनकर नौकरानी ने स्थिति को समझा और कहा, उम, वह एक विद्रोही की बेटी होगी। उसने शरण कौर से कहा कि यहाँ कोई भी उसे उसके असली नाम से नहीं जानता था। थोई ने बताया कि कैसे उसका भाई ससुराल वाले उसे उसकी चाची के पास छोड़ गए। बाद में उसे बुखार हो गया और वह सरदार पर लेटी रही। फिर उसके पिता का एक दोस्त उसे अपने घर ले गया जहां वह बीमार पड़ गई। फिर उन्होंने उसे अस्पताल छोड़ दिया और वेट्रेस ने समझाया कि वह अब अपने माता पिता की प्रतीक्षा कर रही थी। बाद में जब शरण कौर लज्जित होकर कमरे में पहुंची तो उसने अपनी मां को देखा और अपनी जान दे दी। Please like share and subscribe my channel and press bell icon.